तो guys CBC class 12th के जो compartment private repeater वाले students हैं आपके लिए आज का दिन बहुत खास है क्यों खास है वो मैं आपको थोड़े दिर बाद में बताऊंगा लेकिन पहले मैं कुछ एक बात यहाँ पे एक खुशकबरी आपको दे दूँ देखो यहाँ पे एक खुशकबरी यह निकल करके आई कि CBC class 10-12th के जो students हैं उनको grace marks दे करके पास किया जा रहा है जो भी बच्चे फेल होने के कगार पे थे उन सब के लिए यह बहुत बड़ा update है तो एक खुशकबरी से मैंने शुरुबात किया जो कि YouTube पे अभी किसी ने भ पास messages आ रहे हैं voice messages आ रहे हैं वो दर्द जहलकता है जो आप लोग देख आप लोग जो बताना चाहरे हो वो ऐसे भी मुझे संज में आता है लेकिन आप लोग चिंदा नहीं करो any moment good news can come किसी भी पल किसी भी शन आपके लिए एक अच्छा अपडेट निकल करके आ सकता है क्योंकि advocate मंतर शर्मा माम ने जो रिव्यू पेटिशन लगा रखा है वो अभी तक हाला किया सब नहीं वाए बट किसी भी पल यह हो सकता है आज संड़े आज तो कोट बंद है तो अब जो होगा वो कल ही देखा जाएगा लेकिन किसी भी वक्त मुझे लगता है किसी भी वक्त चीजे निकल करके आ सकते हैं लेकिन आपको भी अपने साइट से इनिशियेटिव जो है बच्चों वो लेना पड़ेगा ठेक है मेरे पास में बहुत सारे बच्चों ने मैसेज किया कि सर आप भी जो कहें ट्वीटर पे जो कैम्पेंड रन करना है तो उस पर आप भी आईए तो बच्चों हम तो पहले से ही हैं आप देखी रहे हो कि क्लास 10-12 या आप लोग हो गए सबसे बड़े रूप में अगर किसी ने सपोर्ट किया है ना सिर्फ सी बसी बोड को सबको तो वह सिर्फ और सिर्फ हम हैं तो गैस यहां पर मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करूँगा कि आज का दिन संडे है यू है अभी आपको क्या करना होगा कि आप सब लोगों को मिल जूल करके एक दोसरे को सपोर्ट करना है कैसे सपोर्ट करना है ट्विटर पे जाईए और जा करके ट्वीट कीजिए अपने खुद के एकाउंट से दूसरे एकाउंट से कुछ मेसेज आ रहा है तो उसे रिट्वीट कीजिएगा आप क्या ट्विट करना है पहले मैं आपको बता दू हैस्टेक सेव प्राइवेट स्टूदेंस हैस्टेक सेव कंपार्टमेंट स आपको मिल जाएगा तो आप आपने अगर हमारे यह ट्वीटर एकाउंट को अभी तक फॉल्व नहीं किया आपने मुझे अभी तक फॉल्व नहीं किया तो कमन गो फो डाट ऊपर में आपको लिंक दिख रहा है चेके एट विशाल आर्या मेरा ओफिशल ट्वीटर हैंडल तो ट्वीट आप जितना ज़्यादा करोगे वो मैसेज तक जाएगा शोशल मीडिया में एक पावर माना जाता है जिससे की लोगों का ध्यान हम उस जगह की तरफ खीट सकते हैं तो जितने भी देखो जो भी हैं वो सही महने में आप लोगों के साथ में हैं बहुत सारे लो जब मुद्द चलता था उससे में भी मैंने का था कि पढ़ाई को मत रोके क्योंकि वो तो अपकमिंग फ्यूचर में आपके काम आने वाला है और वो पढ़ना तो है ही पढ़ाई से हम दूर नहीं भाग सकते हैं तो आपको पढ़ाई करना पढ़ाई करते रहो लेकिन गो आप सबसे रिक्वेस्ट करना यार सब एक दूसरे को अगर help करेंगे तभी सही माइने में हम लोग एक फैमिली कहलाएंगे स्टूरेंट्स ग्रूप कहलाएगा तो प्लीज ग्रूप कहलाएगा तो प्लीज गो फॉर दैंप्लीज सपोर्ट प्राइवेट कंपार्टमें र आई रिक्वेस्ट चेके मिल दे हैं नेक्स्वीडियो में प्लीज दूशेर इस विडियो टो एच अवर्यवन और टैक्स जरू करले और लाइक जरू करें शेर जरू करने कमेंट जरू करें और कमेंट सेक्षन में जरू लिखना सर वी आर यूनिट जै हिंद जै भार